So hey guys what's up welcome back to our own channel. तो आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि आपको सही तरीके से एकदम प्रॉपर फॉर्मेट में अपने english को कैसे पढ़ना है, आपको अपना तैयारी किस वे में करना है। तो देखो ये बहुत क्रूशियल टाइम है एंड इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप इस वीडियो को 1.5 या 2x में देख सकते हो, लेकिन इस वीडियो के किसी भी पार्ट को स्किप मत करना। वीडियो पूरा देखना, कही गई बातों को अच्छे से सुनना एंड उसको इम्प्लीमेंट करना। तो देखो बात ऐसा है कि आप में से मैक्सिमम लोगों को पता होता है कि उस चैप्टर में क्या बताया गया है, उनमें कौन-कौन से कैरेक्टर्स हैं, लेकिन अगर आपको पहले तो ये नहीं पता तो सबसे पहले जाओ एंड उस चैप्टर का समरी पढ़ो या फिर आप वन शॉट वीडियो देख सकते हो। तो हम लोग बात कर रहे थे कि आप में से मैक्सिमम बच्चों को ये पता होता है कि चैप्टर में क्या हुआ है, उनमें कौन-कौन से कैरेक्टर्स हैं, उस चैप्टर का थीम क्या है, लेकिन गेम वहाँ पलटता है जब हम अपने इन्फॉर्मेशन को यूज़ करके अपने आंसर को ड्राफ्ट नहीं कर पाते हैं, अपने आंसर को नहीं लिख पाते हैं। एंड यही वो रीज़न है जिसके कारण हम अच्छे नंबर स्कोर नहीं कर पाते हैं। तो हम लोग एक एक करके सभी सेक्शन के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारे रीडिंग सेक्शन से। तो अगर आप अभी भी अलादीन के ज़माने से हो, वही पुराने स्टाइल से सबसे पहले अपना अनसीन पैसेज को पूरा पढ़ते हो, देन फिर उसके क्वेश्चंस को पढ़ते हो, देन फिर अगेन पैसेज को पढ़ते हो, उसके आंसर्स को मार्क करते हो एंड देन फिर अपना आंसर लिखते हो, तो ये एक बहुत ही गलत अप्रोच होगा, क्योंकि ये कोई नॉर्मल एग्जाम नहीं है जहाँ पर आपको काफ़ी टाइम मिलते हैं। यहाँ आपको फालतू के टाइम नहीं मिलने वाले हैं। एडिशनली जो आपका लैंग्वेज का पेपर होता है वो तो पहले से ही लेंदी होता है। तो ये तो था गलत अप्रोच। अब आपका सही अप्रोच क्या है? तो सबसे पहले आपको अनसीन पैसेज के क्वेश्चंस को पढ़ना है एंड फिर जब आप उस क्वेश्चंस को पढ़ लेते हो देन फिर आपको पढ़ना है अपना अनसीन पैसेज। जहां जहां पे आपको आंसर्स मिल रहे हैं उसको मार्क करो एंड फिर अपना आंसर को लिखो। ध्यान ये रखना है कि आपको डायरेक्टली वो पैसेज के लाइंस को नहीं छापने हैं। एंड ट्रस्ट मी, अगर आप ऐसा करते हो तो आपका एक भी नंबर नहीं कटने वाला है। सेकेंड चीज आपको इस सेक्शन में क्या ध्यान रखना है वो है आपका टाइम। आपको इस सेक्शन में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है। स्टार्टिंग में ऑलरेडी आपको पंद्रह मिनट मिलते हैं जिसमें आप आराम से अपना दोनों पैसेज को सॉल्व कर सकते हो। एंड फिर भी अगर आपको डिटेल में जानना है कि आपको अपना टाइम को कैसे मैनेज करना है एग्जाम में या फिर आपको अपना पेपर को कैसे प्रेजेंट करना है, तो उसके लिए भी मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर आई बटन में मिल जाएगा। तो आप उस वीडियो को भी जरूर से देख लेना, बट अभी नहीं, इस वीडियो के बाद। अब हम लोग आते हैं अपने राइटिंग सेक्शन में। तो इस सेक्शन में अगर आप अपना हल्का सा भी दिमाग लगा देते हो ना, तो एग्जामिनर चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना काटने वाला हो, वो नहीं काट पाएगा। अरे आई मीन आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले जितने भी आपके फॉर्मेट्स हैं उसको अच्छे से दिमाग में बैठा लेना है, याद कर लेना है, पानी में डाल के पी लेना है या फिर कुछ भी करना है, बस आपको वो फॉर्मेट्स याद होने चाहिए। सेकेंडली आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आप इस सेक्शन में ज़्यादा काटा छाटी ना करो। आपको अपना आंसर एकदम सिंपल, डिसेंट एंड क्लीन रखना है। एंड कुछ कुछ टेम्पलेट्स को याद कर लेना, मतलब ये है कि उसको स्टार्ट कैसे करते हैं, एंडिंग में आपको कंक्लूड कैसे करना है। जैसे कि लेटर में स्टार्टिंग के कुछ लाइंस होते हैं ना जो कॉमन होते हैं, लाइक कि I would like to draw your attention towards या फिर through the esteemed column of your newspaper. तो ये सब बेसिक टेम्पलेट आपको हर फॉर्मेट के याद कर लेने हैं। अब हम लोग आते हैं हमारे ग्रामर सेक्शन में।
तो ये सेक्शन बेसिकली 10 नंबर का होता है, जिसमें से कि आपको 10 क्वेश्चंस को सॉल्व करना है out of given 12 question. And इस सेक्शन में टोटल आपके 5 टॉपिक्स आ रहे हैं, determiners, tense, modals, subject verb and reported speech. तो अगर आपको इन टॉपिक्स में से किसी टॉपिक को समझने में दिक्कत हो रहा है या फिर आप नहीं समझ पा रहे हो तो सिंपली आप उसको छोड़ दो, क्योंकि आपको वो चीज़ समझ में नहीं आ रही है एंड आप उस पर अपना टाइम को इन्वेस्ट कर रहे हो, वो भी एग्जाम के एक दो दिन पहले, तो ये एक गलत डिसीजन होगा, क्योंकि ऑलरेडी आपके पास अल्टरनेटिव्स है, तो क्यों ना उसी को पढ़ा जाए, उसी को और स्ट्रॉन्ग किया जाए। अब grammar is all about practice, इसीलिए आपको प्रीवियस 5 ईयर के क्वेश्चंस इंक्लूडिंग सैम्पल पेपर को लाना है, उसको सॉल्व करना है। एंड अगर आप ऐसा करते हो, आप समझ जाओगे ग्रामर का बेसिक लॉजिक क्या है, बेसिक फंडा क्या है। अब हम लोग आते हैं अपने लास्ट और सबसे ज़्यादा मार्क्स देने वाले सेक्शन लिटरेचर सेक्शन पे। तो इस टाइम पे आपको भूल के भी एनसीईआरटी बुक को लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ना है। आप चाहे तो समरी पढ़ सकते हो, या तो मैंने जो सारे चैप्टर्स के समरी वीडियो बनाया है आप उसको देख सकते हो। वो सारे वीडियोस आपको class 10 के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर आई बटन में। तो उन वीडियो की मदद से आप चैप्टर के बारे में बेसिक नॉलेज ले लो कि उस चैप्टर में क्या हो रहा है, उस चैप्टर में कौन-कौन से कैरेक्टर्स हैं, उस चैप्टर का थीम क्या है, एंड फिर डायरेक्टली जंप करो अपने क्वेश्चन आंसर में। सैम्पल पेपर उठाओ, प्रीवियस ईयर के सॉल्व्ड आंसर्स को देखो, पढ़ो, चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सर्च करो, उसके आंसर्स को पढ़ो, एंड उनमें से जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स होता है आपको सिर्फ पढ़ना नहीं है, उनमें से जो आपका इंपॉर्टेंट वर्ड्स है, जो आपको इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस दिख रहे हैं, उसको आपको याद कर लेना है, ताकि अगर कुछ भी क्वेश्चन उससे रिलेटेड आए तो आप उन वर्ड्स को, उन अट्रैक्टिव सेंटेंस को यूज करके अपने आंसर को ओवरऑल अट्रैक्टिव बना सकते हो। एट लास्ट उन हाईलाइटेड पॉइंट्स को अंडरलाइन करना, हर आंसर के बाद एक दो लाइन छोड़ना एंड अपने पेपर को एकदम फ्रेश, नीट एंड क्लीन रखने का कोशिश करना। एंड यही थे कुछ पॉइंट्स जिनका यूज करके मैंने अपने टाइम में 75 आउट ऑफ 80 स्कोर किया था। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड अपने किसी दो दोस्त को शेयर कर देना, क्योंकि यार चैनल का रीच बहुत डाउन है एंड व्यूज नहीं आ रहे, इंप्रेशंस नहीं आ रहे हैं। एनीवेज ट्रस्ट मी, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट आने वाला है। एंड आपका जो नेक्स्ट सेशन है class 11 का, वो भी जर्नी हम लोग साथ में ही स्टार्ट करने वाले हैं। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.